हाई गाईज, वेलकम बैक तो दे कॉंस्टेंट गाईड, हाउ आई यू, कैसे हैं आप सभी लोग, तेके, आज को जो वीडियो यह बहुत रिक्वेस्टेट था, ठीक है, इस पर वीडियो लाना चाहिए, कि टाइम टेबल क्या होना चाहिए, वर्किंग एस्पिरेंट्स का, ठीक है, तो चलिए स्टार करते हैं, मैं आपको पहले डिस्क्रेमर दे दू, कि इसको आप चाहो तो 1.25 पर 1.5 पर आप देखे देख लेना, बट लेकिन आपको जो है, इसकी हर इंफॉर्मिशन देखनी है, ठीक है, जो भी मैं बोलूँगा, साल सत्य वचन होंगे, ठीक है सुनना, बहुत important है, बहुत काम में आने वाला आपको, ठीक है, चलिए स्टार करते हैं वीडियो को, देखे पहले बात तो यह वीडियो किन लोग के लिए अपने के बाल है, जो लोग working aspirants है, या फिर जो लोग college में है, ठीक है, college के third year में है, second year में है, final year में है, और या फिर बहुत सी मेरे पास message आता, home makers का, कि जो housewife है, उनको time नहीं मिलता, they have a baby to handle, और उसके लावा जो है, फिर वो पढ़ नहीं पाती है, तो वो कैसे अपने time को manage करें, ठीक है, basically देखी होता यह है, कि मैं यह मान के चलूँगा, कि आपके पास दिन के जो है, तीन से चार्र घंट होगी, कुछ लोग की UK shift होगी, 11 to 8 होगी, तो आप उस तरह से manage कर लेना, मैं आपको time दे रहा हूँ कि तीन चार घंटा आप निकाल रहा हूँ, college going students है, तो उन लोग अभी 9 to 5 लगबग रहता है, यह college, ठीक है, और weekend पे off होगा, आपको plan बताने जा रहा हूँ, यह बहुत realistic plan है, तो मैं कुछ यह नहीं बोलूगा, अगर एक दो महिने में निकल जाएगा, मैं आपको total एक साल का time आपको लेगे चल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि देखे, banking के तयार ही असान है, इतनी भी असान नहीं है, कि आप job साथ साथ जो है, उसको कुछ महिने, एक दो महिने मे काम करते हैं, जहां पर आपका English पर अच्छा काम हो जाता है, आप बोलते हो English काफी हो, आपका cause होती होंगे English में, तो अगर आपकी English इस तरह से अच्छी है, और Math अच्छी है, तो फिर आपको बहुत फादा होने वाला है, आप शाहर एक साल से कम टाइम में भी अराम से पा कोचिंग होती है, इन में क्या होता है, कि सारे टीचर्स पढ़ाते हैं, और आप उनके individual doubts वगारा भी पूछ सकते हो, ठीक है, तो यह प्रोग्राम काफी ठीक है, आप चाहत उसको ले सकते हो, और इसकी link में आपको description में दे दूँगा, आप अगर वहां से directly जाओगे, तो आपको 10% off बे मिल जाएगा, इस वीडियो को स्टार करने से पहले, मैं आपको तीन pre-recursives बता दे रहा हूँ, कि आपको ये तीनों चीज तो मतलब करनी ही करनी पड़ेगी, ये बात आप ध्यान रखना, देखें, जॉब के साथ, या फिर being in a homemaker, अगर आपको ये सारे ये इच्छा नहीं होती कि आप कुछ और पड़ पाओ, तो बहुत ही स्ट्रॉंग विल पाओर चीज होती है, नहीं मुझे अभी ये करना है, मुझे ये चीफ करना है, मुझे ये चीफ करना है, मुझे दूसरा आपको हमेशा अपना वाइक ले रहा ना चाहिए तो आप य इसरा यह important है कि आपको थोड़ा सब मतलब से कटना पड़ेगा ठेक है मतलब इसे मालो कि पार्टी से फ्रेंड से लोगों से कटना पड़ेगा थोड़ा सा अभी के लिए जिब आप तयारी फ्रेस में हो ठीक है और छोटे मोटे प्लेजर से जो मतलब हैं उन सबसे कटना पड सबसे थोड़ा सब कुस टाइम के लिए आपको कटना पड़ेगा तो जा कि आपका एंग्जाम क्लियर हो सकता है इसको दो फार्ट में बनाऊंगा एक तो आपको यह फर्स 6 मन पर आपको क्या करना हूंगा जब आपको यह फर्स 6 मन का एक्जिक्यूट कर लोगे मैं यह मान चल रहा हूँ कि आपको morning में मान लो आप 6 बजे उठते हो, 7 बजे उठते हो, आपको 3 घंटा मिल जाता है, ठीक है, आप वहां से एक घंटा फिच कर लो, उस एक घंटे में आपको क्या करना है, आपको पढ़ना है newspaper, ठीक है, आप जितना newspaper पढ़ सकते हो, उतना ए आप मेरी वीडियो को फॉलो करते हो, आपको पता है, मैं कैसा इंसान हूँ, मैं हमेशा यह बोलता हूँ, आप कुछ भी पढ़ो, just read anything, ठीक है, तो आपका morning का जो fresh mind होता है, वो reading में जाना चाहिए, ठीक है, अच्छा, अब आप चले गए, जो पे यह है, आप आये शाम को मैं यह मान चलता हूँ, आप सब कुछ करके आवाके, ट्रैवलिंग का अपका free हो गए आप, अब जब भी आप जो है, जो है, कॉले से कहीं से भी आओना काम करके, तुरंती के पढ़ाई स्टार्टिंग करने चाहिए, क्योंकि वो फिर बहुत ही मुन टोरं से आती है, और आपको बहुत ज़्यादा प्रेशा लग जाता है, तो फिर वो पढ़ाई आपके खराब हो जाती है, तो हमेशा क्या करो, आप ब्रेक लेनी कोशिश करो, आप 630 का राउंड आए, आप एक से डील घंटे का ब्रेक ले दो, ठीक है, मैं आपको विंडो दे रहा हूँ, एक स जादे आप कोशी करता है, तो मैं जिन जाने के बादा आप का रहा हूँ, आप का रहा हुआ कर लो, आप चर्छ बीशान कर लोगी, और ऊच्छ बहां लेए, आप खाय पीलो हलका सा, थिक है, मतलब दिमाग और पेट, शान्त हो जाना चाहिए, तो और यह दोने शान्त दीस इंत ना तो हो कि अगल ने डिल जांटे आप माइशरा क्हाना पकरकर निकाल ने वाले इसमें आपको करने क्॑छ सबसे मैं साथ को यगर भूल रहा हूँ तो आपको देख लाना है मैंने पहले वीडियो से में बताया है तो यह जो पांच शे इंपॉर्टन चैप्टर से नारिसमेटिक के आप सबसे पहले इनको करने कोशिश्च करो अब मैं यह ने बोलूँ किस दिन आपको क्या करना है वह आप और टेखया से पांच शे मेने में इनको अच्छे से कोश्च करना है य। फिर आपको आपको करना है साथ में डिर अपने करने spoself जो भी सब्सक्डेल glowing आप यूट़् उसको लगा सकते हो आप YouTube इस realization को मैं देदू आप लोग के चुकी कि IBPACE PO और SBIPO दोनों के एकजाम आने वाले हैं तो आप में से जिनको लगता है कि आपको कोचिंच चाहिए आपको मेहनत मतलब आपको किस टीचर से पढ़ना है तो टेस्ट बुक पे लाइफ प्रोगाम चल रहे हैं और यह जो IBPACE PO कि लाइफ कोचिंग होती है इनमें क्या होता है कि सारे टीचर पढ़ाते हैं और आप उनके इंडिविजल डाउट वगारा भी पूछ सकते हो ठीक है तो यह प्रोग्राम काफी ठीक है आप चाहत उसको ले सकते हो और इसकी लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे तो इस तरह से क्या करो आप एक से लिए हंटा पॉसल बनो अच्छा मैं आपको पॉसल रात में क्यों किया क्योंकि देखिए जब आप रात में होते हो तो दस बज़े के आसपाद आप चुकि दिन बर आपने काम किया है उसके बाद थोड़ा था ठकने लगते हो और नीन की अब आता है हमारे लिए वीकेंड जो आप सबसे आदा इंतया करते हो वो दो दिन आपके लिए बहुत प्रिश्यस होते हैं क्योंकि इन दो दिन में कम से कम हम 15-16 घंटा निकालने वाले हैं पढ़ने के लिए ठीक है कैसे करना है देखिए बहुत ज्यादा भी नहीं पढ़ जाया आपको फर्स आप सब्सक्राइब होगा ये संडे होगा ठीक है पहली बात तो आप किसी एक दिन में मतलब हाफ टाइम के लिए आप चाहो तो ब्रेक लेलो ठीक है बेस्ट कि रहे हैं आप संडे को शाम कर लो ठीक है आप करना क्या है आपको जो रिमेनिंग बसता है म आप क्या करो इंग्लिश में ग्रामर वाला पॉर्शन उठा लो ग्रामर वाला कैसे करोगे मैंने आपको बता रखा है प्लिन टू परामाउंट की बुक आती है नितु सिंग की या फिर एस्पी बख्षी की आप कोई भी इन में से एक बुक लेलो और इससे आप क्या करो ग स्पीड के वाला मेरे वीडियो देखना मैंने समय पता है आपको क्या करना है ठीक है तो स्पीड पर काम करना बहुत जरूरी है यह हो गया मैस का पोर्शन प्लस रिजनिंक का जो पोर्शन आपका हो गया जो नॉन पजल सा वाले साइट टॉपिक है कैसे कौन-कौन से राइ अपने वीडियो मता रखा है अगर आप यूटूब पर फॉलो करते हो तो आप अंशुल सैनी हैं वो उनको बैंकर स्पॉइंट फॉलो कर सकते हो अदर्वास जो भी आपके पास बुक है आप उससे फॉलो कर सकते हो ठीक है एक हैबिट यह होनी चाहिए कि आप जो हफते में माले बेक ले और यहां जो आप डो दिनी को आपको फेंट मिल रहा है ौहटे मे महींड में में आपका एक इक वीकेंट ऐसा होना चाहिए एक वीकेंड में एक दिन ऐसा होना चाहिए कि आपने जो क乾ु को आपने पढ़ाए वह आपको गर्योंस की बैड गया अब उसके कुश्चन आएंगी या फिर उसके कुछ भी टॉपिक आए तो आप हैंडल कर लोगे तो इस तरह से आपको अपने फर्स्ट हाफ की प्रपेरिशन रखनी है ठीक है यह था आपका प्लान दूसरा मैं आपको पार्ट लेके आओंगा मैं आपको फिर आग की टाइम का प्लान मराऊंगा ठीक है अभी आई होप आपको वीडियो सुनने आ गया होगा और अच्छा लगा होगा